आज के वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं, मैं Nilesh Kumar. तो आज जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं वह home science practical exam routine part third, जो कि सत्रह उन्नीस से बाईस का आज बताने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इनको थोड़ा सा ध्यान से समझ ले जो भी स्टूडेंट्स होम साइंस का है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो यह प्रोग्राम है for bachelor honours part third का, जो कि आपका एग्ज़ाम जो होगा वह 10 से 15 जनवरी के बीच आपका एग्ज़ाम होगा। ऑनर्स देख ले, होम साइंस लिखा हुआ है यहाँ पे, जो मैंने अभी सर्किल से आपको बताया है। और name of the exam centre, मतलब कि आपका exam centre BRM college Munger गया है। और कॉलेज कौन कौन से आते हैं, कॉलेज अटैच विद सेंटर, पहला है BRM college Munger, Jamalpur college Jamalpur और एसबीएन कॉलेज गढ़ीरामपुर और इंटरनेशनल कॉलेज घोसेट। तो चार कॉलेज का सेंटर बीआरएम कॉलेज मुंगेर दिया गया है। दूसरा देख ले आप स्क्रीन पे S G S M college Sheikhpura. और कॉलेज कौन कौन से आते हैं, पहला है S G S M college Sheikhpura, C N B college Hathiama, S K college Lohanda, S S college Mehus, S K R college Barbigha, Mahila college Barhiya. तो ये कॉलेज आते हैं जो कि S G S M college Sheikhpura उनका एग्ज़ाम सेंटर है। अब तीसरा देख ले, महिला कॉलेज खगड़िया एग्ज़ाम सेंटर है। और कॉलेज कौन कौन से आते हैं, महिला कॉलेज खगड़िया है, एस जी के कॉलेज महेशकूट है, एम एस कॉलेज अलौली सोनिहाल है। तो यहाँ पे तीन सेंटर बनाया गया है और तीन कॉलेज का सेंटर है महिला कॉलेज खगड़िया। और लास्ट जो आप देख रहे हैं S P S W college Jammu है एग्ज़ाम सेंटर। और कॉलेज कौन कौन से आते हैं, S P S W college Jammu, D R S college Sikandra और पी पी वाई कॉलेज चकाई। तो तीन कॉलेज का सेंटर जो दिया गया है S P P S P S W college Jammu दिया गया है। तो यह सिर्फ जो है होम साइंस के स्टूडेंट्स का ही था, जो कि 10 से 15 के बीच आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।